सत्र में पंचायत राज चुनावों में कुष्ठ रोगियों को भी पंचायत के चुनाव लड़ने की अनुमति मिल गई है। साथ ही चुनावों में दो बच्चों में दिव्यांगों को नहीं गिना जाएगा, यानी पंचायत राज चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार के दो बच्चों की गिनती में दिव्यांग बच्चों को नहीं गिना जाएगा। जो बच्चे स्वस्थ होंगे उन्हें ही दो बच्चों की गिनती में गिना जाएगा। इसी के साथ विशेष योग्यजन विभाग की ओर से सरकार को दिव्यांगों को भी आरक्षण के अनुसार निकाय चुनावों में सीटें वितरित करने के लिए लिखा गया है, जिस पर सरकार और कैबिनेट विचार करेगी। इसी के साथ यूडीएच की ओर से आवंटित किए जाने वाले कियोस्क और जमीन को विशेष योग्यजन आरक्षण के अनुसार आवंटित करने के निर्देश दिए गए हैं।
यूडीएच कहा है कि जहां भी जमीन के जितने भी आवंटन के मामले होते हैं उन सब में इन विशेष योग्यों के लिए जो इनका आरक्षण का प्रावधान है उसी हिसाब से आवंटन किया जाए। बाकी समय और जगह भी हमने यूडीएच को एलडीएच को ये भी कहा है कि आप जो कियोस्क बांटते हैं, जो आप थड़ियाँ अलॉट करने का काम करते हैं, उनमें भी जितने भी आप कियोस्क लेते हैं उन्हीं कियोस्कों में इनका जो Kota होता है वो Kota.